नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org असलाम अलेकुम नई सुभा के इंडिपेंडिन्ट लिविंग प्रोग्राइम के और्डियो लेर्निंग टिटोरियल्स के साथ मैं हूम इस दुर्रानी आज हम बनाना सीखेंगे पकोड़े पकोड़े बनाने के लिए जिन अज़्ज़ा की जरूरत है उन में शामिल है 1.5 कप बेसन, 1 कप आईल, 1 बड़ा आलू, 1 प्यास, चंद पत्ते पालक के, चंद पत्ते हरदनिया पोदीना के और दोहरी मिर्च समग, चाट मसाला, और गुटी हुई लाल मिर्च, 1 टी स्पून, साबुद धनिया और जीरा, 1 टेबल स्पून, मीठा सोड़ा, 1 चुटकी तरकीव, एक बोल में बेसन लें और तमाम मसालेस में डाल दें और फिर थोड़ा पानी लेकर इतना इसको घोल लें, कि ना तो ये बहुत ज़्यादा गारा हो, और ना ही बहुत ज़्यादा पतला अब बेसन को 15 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ दें, और दूसरी तरफ आलू, प्यास, पालक, हरदनिया, पोदीना, हरी मरेच को बारिक बारिक काट कर इस बेटर में शामिल कर दें, अब एक कड़ाई लें, और उसमें तेल डाल के गरम कर लें, फिर इस बेटर को उस की रेसिपी, अब आप से अगली रेसिपी में मुलाकात होगी, तब तक के लिए, अल्ला हाफिज, ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिद से पेश किया गया, अपनी आरा के इज़ार के लिए, कॉमेंट कीजिए, या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के आर गीजिये